salman Khan की हर फिल्म में कौन से सीन रिपीट किए जाते हैं? salman khan जानबूझकर अपनी फिल्मों में किन चीजों का इस्तेमाल हर बार करते हैं? इस वीडियो में आपको बताएंगे salman khan की फिल्म से जुड़ी सात ऐसी बातें जो कॉमन रही हैं। salman khan जब भी फिल्म लेकर आए तो एक नया हेयर स्टाइल दिखा और ये हेयर स्टाइल ऐसा रखने की कोशिश की जाती है जो चलन में आ जाए। तेरे नाम वाला हेयर स्टाइल खूब ट्रेंड किया था, जिसके बाद मुझसे शादी करोगी वाले हेयर स्टाइल को लेकर वो चर्चा में आई। वीर और सुल्तान मूवी के हेयर स्टाइल को कौन भूल सकता है। अब हीरोइन बदले या ना बदले, मगर salman khan की पहली शर्त है कि उनकी फिल्म में हेयर स्टाइल जरूर बदली जाए। वो इस मामले में इंडिया में ट्रेंड सेट करने के लिए जाने जाते हैं। salman khan की फिल्मों में एक अजीब सा डांस स्टेप होता है जो बेहद ही इजी माना जाता है। अगर किसी को डांस करना भी नहीं आता तब भी वो ये स्टेप आसानी से फॉलो कर सकता है। अब चाहे जेब में हाथ डालने वाला डांस हो या फिर बेल्ट हिलाने वाला या फिर नीचे लेटकर डांस करने वाला, salman khan की फिल्मों के डांस स्टेप दिख ही जाते हैं और उनके चाहने वाले भी इस देसी डांस को कॉपी करने लगते हैं। salman khan की फिल्मों की तीसरी पहचान है खास तरह का स्कार्फ और उसे बांधने का तरीका। कभी कभी ये स्कार्फ गले में होता है तो कभी रुमाल बनकर माथे पर आ जाता है। salman khan ने इस ट्रेंड को शुरू किया था दबंग फिल्म से, जिसके बाद उन्होंने किक मूवी में इसका खूब इस्तेमाल किया। बाद में टाइगर सीरीज की लगभग सभी फिल्मों में सलमान का गमछा ऑब्सेशन दिखता है। राधे में salman khan रुमाल लेकर आ गए। salman khan की फिल्मों में ऑटोमोबाइल्स का एवोल्यूशन दिख ही जाएगा। वो रोड पर चलाएं या बालू पर, लेकिन सलमान अपनी फिल्मों में तरह तरह की बाइक या कार जरूर चलाते हैं और बाइक भी ऐसी लेटेस्ट डिजाइन वाली होती है जिसे देखकर अचरज होता है। किक से लेकर दबंग और फिर टाइगर जिंदा है में बालू वाली बाइक चलाते दिखे सलमान। एक था टाइगर में नॉर्मल वाली बाइक से ही हेलीकॉप्टर का पीछा कर उस पर चढ़ गए थे। salman khan की फिल्मों में एक्शन सीन के लिए गन्स या मशीन गन्स का इस्तेमाल भी होता है। अगर ये हथियार salman khan के हाथ में नहीं होंगे तो समझिए salman khan की फिल्म का मजा ही बेकार है। और salman khan खुद नहीं चाहते कि उनके फैंस उन्हें बगैर गन या मशीन गन के देखें। अगर किसी विलेन पर salman khan का रौब दिखाना होता है तो गन्स काम में लाई जाती है और जब किसी कार पर अटैक करना होता है तो salman khan के लिए खास तौर पर मशीन गन फिल्माई जाती है। salman khan के फैन ये देखकर कुर्सियों पर उछलने लगते हैं। salman khan की फिल्मों में कोई न कोई गाना ऐसा होता है जिसमें एक लाइन देसी होती है। ध्यान दिया जाता है कि इन गानों को शहर से लेकर गांव के लोग भी गुनगुना सकें। मुन्नी, माशाअल्लाह, करंट, ढिंचैक, ऐसे न जाने कितने गाने हैं जो देसी टच लिए हुए हैं। salman khan इन गानों के जरिए उस फैंस तक भी पहुंचना चाहते हैं जो छोटे छोटे इलाकों में रहते हैं और उन्हें पसंद करते हैं।
salman khan के हर फिल्म में डायलॉग इतने करारे होते हैं जो फिल्म से ज्यादा याद रखे जाते हैं। फिल्म चाहे सालों साल पुरानी हो जाए, लेकिन लोग सलमान के इन डायलॉग्स को नहीं भूलते। मूवी सिनेमा घरों में लगती है तो इन डायलॉग्स पर इतनी सीटी और तालियां बजती हैं कि शोर में कुछ भी सुनाई नहीं देता। दोस्तों, salman khan की फिल्मों में दिखने वाली इन कॉमन बातों पर आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं।